वेलकम फ्रेंड्स, मैं देवनारायण बोल रहा हूँ west Bengal मिदनापुर से। मेरे YouTube channel DNM technology support में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए और एक नया सब्जेक्ट लेके आया हूँ। बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, जो एक Android Smart Board के बारे में। जो हम लोग एंड्रॉयड बोर्ड का जो सॉफ्टवेयर रीड और राइट करते हैं, वो हम लोग जो प्रोग्रामर यूज करते हैं R T eight zero nine H use करते हैं। लेकिन आज मैं एक नया चीज़ दिखाऊंगा, जो ये देख रहा है, ये एक स्मार्ट पीसी भी है, ये यूनिवर्सल का ही है। आ, तो ये एम स्टार का बोर्ड लगा हुआ है, मैं इसका नंबर भी दिखाऊंगा। इसमें जो नंबर है आप लोग शायद देख पा रहा है, ठीक है, मैं दिखाऊंगा। ये यूनिवर्सल टाइप का ही बोर्ड है। तो इसमें मैं देखिए, इसमें देखिए, इसमें वीजीए केबल भी नहीं है, इसमें कुछ वीजीए केबल भी नहीं है। तो मैं इस बोर्ड का सॉफ्टवेयर रीड करूंगा और वो R T eight zero nine F की मदद से। ये जो हम लोग का नॉर्मल प्रोग्रामर होता है नॉर्मल बोर्ड के लिए, इसी प्रोग्रामर के थ्रू मैं सॉफ्टवेयर रीड करूंगा। और इसका पहले मैंने एक वीडियो दिया था ये स्मार्ट बोर्ड का सॉफ्टवेयर रीड करने के बारे में, तो उसमें मैंने जो आर टी एट जीरो नाइन एफ का बीच में जो सिक्योर सी आर टी रहता है उसके यूज करके हम लोग कैसे रीड करते हैं वो मैंने दिखाया था। लेकिन आज मैं अलग एक सॉफ्टवेयर से करके दिखाऊंगा। और वो करने के लिए मैंने ये जो ये वाला केबल से ही मैंने वो वीडियो बनाया था, जो ये H D M I cable होता है। इसका मैंने इसमें तो बहुत सारा वायर रहता है, मैंने इसमें सिर्फ तीनों वायर बचा के रखा है। जो इसमें आर एक्स और टी एक्स होता है, ये आर एक्स टी एक्स का मतलब क्या होता है, ये S C L S D A. R X होता है एस डी ए और टी एक्स होता है एस सी एल। मैंने आर एक्स टी एक्स और इसमें ग्राउंड बचा के रखा है और इसका इधर ये सॉकेट है, इसको मैंने ये प्रोग्रामर से कनेक्ट करूँगा। और इसका जो दूसरे एंड है, ये मैंने ये मदरबोर्ड पे जो आर एक्स टी एक्स का एक पोर्ट दिया हुआ है, तो इसके थ्रू मैं आज इसका बैकअप लूँगा और एक अलग सॉफ्टवेयर से, बहुत इजी भी है, वो मैं आ, करके दिखा रहा हूँ। तो उससे पहले मैं एक बात आप लोगों को बताऊं कि आज जिन्होंने मेरे चैनल पर नया है या तो मेरे चैनल को कंटिन्यू देख रहा है, आज मुझे बहुत खुशी आ रहा है कि आप मेरे चैनल आज बीस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है। इसलिए आप सबको ही धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं, क्योंकि आप लोगों को प्यार मुझे आज तक, आज यहीं तक पहुँचाया है। तो मैं चाहता हूँ आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं भी हमेशा आप लोगों के साथ जुड़ा ही रहूँगा। तो अभी चला जाता है ये सब्जेक्ट पे और ये कैसे कनेक्शन करते हैं और कैसे रीड करना होता है तो मैं पूरा प्रोसेस आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगा। देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, जिस बोर्ड में मैं सॉफ्टवेयर करूँगा ये बोर्ड का नंबर आप लोग देख सकते हैं S P three six eight double one point two ये बोर्ड है, ये यूनिवर्सल का ही बोर्ड है। तो ये एमस्टार का ही बोर्ड है और इसमें जो रैम लगा हुआ है ये दिखा रहा हूँ मैं, ये फोर जी बी इसका जो इंटरनल स्टोरेज है और ये 512 का रैम है इसमें। तो ये ये इसमें कि, कितना डाटा है वो भी मैं दिखाऊंगा रीड करके, और जिसके थ्रू मैं ये रीड करूंगा। इसमें मैंने बताया था कि इसमें कुछ वीजीए केबल नहीं है, तो इसके लिए जिस भी बोर्ड में वीजीए केबल नहीं रहता है उसमें एक अलग से पॉइंट दिया हुआ रहता है। आप लोगों को दिखाऊं मैं, यहीं पे देखिए, यहीं पे एक चार पिन का ये सॉकेट दिया हुआ है, ये वाला। इसमें देखिए जो पॉइंट लिखा हुआ है T X R X ground और एन सी। और मैंने बताया था कि ये जो H D M I cable से मैंने ये तीन वायर को ही बचा के रखा है, तो इसको मैं अभी इस बोर्ड में कनेक्ट करूँगा और इसका जो दूसरे एंड है ये मैं इस प्रोग्रामर का जो एच डी एम आई को कनेक्टर है इसमें मैं लगाऊंगा। लगाने के बाद मैं प्रोसेस दिखाऊंगा कैसे ये होते हैं। तो फ्रेंड्स अब लोग देख सकते हैं मैंने यहीं पे कनेक्शन कर दिए, ये आर एक्स टी एक्स और ये ग्राउंड, मतलब S C L S T A. तो बहुत सारा ने ये पिछले वीडियो में मैंने मुझे पूछा था क्या ये जो इसका कनेक्शन कैसे मैंने किया हूँ। एक्चुअली में इसके अंदर बहुत सारा वायर रहता है। आप लोग अगर इसका पिन कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो इसमें जो आपको पता चलेगा कौन सा वायर ये इसका आर एक्स टी एक्स होता है, S C L S T होता है, उसको देख के ही ये ऐसे बनाना पड़ता है। तो मैंने इसको कनेक्ट कर दिया और H D M I cable को इसके साथ अटैच कर दिए ये प्रोग्रामर के साथ। आप लोग देख सकते हैं ये R T eight zero nine F है। तो मैं अभी सीधा चला जाऊंगा मेरे डेस्कटॉप पे, जो मेरे लैपटॉप पे। तो इससे पहले मैं जो दिखाया था सीको सी आर सी से, सी आर टी से, जो टूल चेन का एक सॉफ्टवेयर होता है उसके थ्रू मैंने किया था। आज मैं एक अलग सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होता है, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये पुट्टी करके लिखा हुआ है। ये एक बहुत बढ़िया जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होता है, इसके थ्रू मैं आज ये बोर्ड का emmc data read करूँगा। तो ये बहुत इजी प्रोसेस भी होता है, मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। तो मैं पहले क्या करूँगा, जैसा ये RT809F से मैं कर रहा हूँ, तो ये जो RT809F का एप्लीकेशन है ये मैं पहले खोलूँगा। तो ये जो पूरा सिस्टम है ये प्रॉपर जानने के लिए आप लोगों को पूरा वीडियो देखना है, कभी स्किप नहीं करना वीडियो को, क्योंकि इसमें मैं आप लोगों को शायद पता ही होगा, क्योंकि मैं जो भी बताता हूँ सब इन्फॉर्मेटिव ही बताता हूँ, तो इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिए और पूरा देखिए, आप लोगों को पता चलेगा ये सॉफ्टवेयर कैसे ऐप के थ्रू किया जाता है, इसका डाटा प्रोसेस। क्योंकि ये हम लोगों को करना पड़ता है, क्योंकि अब लोगों को पता होगा क्या ये जो एंड्रॉयड का जो सॉफ्टवेयर होता है ये आसानी से हम लोगों को नहीं मिलता है, तो इसलिए ये सब डाटा हम लोगों को रिकवरी करके रखना पड़ता है हम लोगों के पास। तो ये ऐप का विंडो खुल गया है। और मैं पहले इसमें ये जो लाइन है ये सही से कनेक्ट हुआ है कि नहीं, इसके लिए मैं पहले इसका ऑटो आईएसपी करूँगा। बोर्ड को मैं लाइन दे रहा हूँ, मैंने बोर्ड को लाइन दे दिया है और ये देख पा रहा है ये इसका ब्लू इंडिकेटर जला हुआ है। तो इसके बाद मुझे ये यहीं पे ऑटो आईएसपी करना है। ये ऑटो आईएसपी किया है और यहीं पे दिखा रहा है ये एम स्टार का बोर्ड है, ये एम स्टार दिख रहा है और ये ओके भी दिखा रहा है। इसके बाद ये बोर्ड एक्चुअल में सही से कनेक्ट हुआ कि नहीं, इसका रैम कितना है, रोम कितना है, ये अगर इंफॉर्मेशन चाहिए और इसका मदरबोर्ड सही से काम कर रहा है कि नहीं, ये सब जानने के लिए यहीं पे जो सीरियल प्रिंट होता है इसके ऊपर क्लिक करना है। ये सीरियल प्रिंट करने के बाद सेट को बंद करना है और फिर से इसको चालू करना है। तो उसके बाद ये सीरियल प्रिंट आएगा, इसमें इसका पूरा इन्फॉर्मेशन भी आ जाएगा ये बोर्ड के बारे में। और ये डाटा क्लॉक जो मैंने HDMI cable के थ्रू लगाया है ये सही से कनेक्ट हुआ है कि नहीं वो भी पता चल जाएगा। तो अभी रेड इंडिकेटर जला हुआ है, इसको बंद होने तक, हाँ बंद हो गया है। तो मैं फिर से लाइन दे रहा हूँ और ये देखिए ये इसका जो सीरियल प्रिंट है ये आ गया है। ये यहीं पे दिखा रहा है डी डी आर पाँच सौ बारह एम बी, ये रैम दिखा रहा है पाँच सौ बारह एम बी का।
और इसमें जो E M M C size है ये भी दिखा रहा है, देखिए यहीं पे three point six three G B. आप लोग शायद देख पा रहा है, मैं और भी ये यहीं पे लिखा हुआ है E M M C three point six three G B और इसका रैम है पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह एम बी का। तो मेरा बोर्ड तो सही से इसके साथ कनेक्ट हो गया है। अभी ये प्रोग्रामर का और कुछ मतलब ये ऐप का और कुछ एप्लीकेशन का कुछ ज़रूरत नहीं है, मैं इसको कैंसिल कर दूंगा। तो अभी जिसके थ्रू मैं करूंगा वो मैं अभी दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आ, मेरा सेटअप कंप्लीट है। अभी जो प्रोसेस दिखाऊंगा वही आ, असली चीज़ होता है। जो मैंने बताया था ये अलग एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन से मैं ये डाटा रीड करूंगा, जो है ये पुट्टी, आप लोग देख रहा है यहीं पे पुट्टी लिखा हुआ है और इसको मैं अभी सीधा ओपन कर रहा हूँ। और यहीं पे इसका जो विंडो आया है इसमें कुछ सेटिंग्स करना है। ये पहले देख रहा है ये एस एस एच लिखा हुआ है, मैं थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ। हाँ, देख रहा है यहाँ पे एस एस एच लिखा हुआ है, इसको सीरियल पे कनेक्ट करना है। इसके बाद यहीं पे जो कॉम वन लिखा हुआ है इसको चेंज करके कॉम फोर करना है। और यहीं पे लिखा हुआ है स्पीड, मतलब ये बॉड रेट होता है जिसका स्पीड होता है एक लाख पंद्रह हज़ार दो सौ। ये सिलेक्ट करने के बाद यहीं पे ओपन करना है। और आप लोग देख रहे हैं इसमें लाइन बंद किया हुआ है, कुछ इंडिकेटर नहीं जल रहा है। अभी जो प्रोसेस है क्या करना है, ये कीपैड का जो एंटर बटन है इसको दबा के रखना है और इसका जो बोर्ड का मेन पावर है ये चालू करना है। आप लोग डिस्प्ले की तरफ देखते रहिए, मैं एंटर दबा के रखा हूँ और ये लाइन दे रहा हूँ। ये देखिए ये अभी एमस्टर का कंसोल पे आ गया है। तो इसमें अभी कमांड देना है। और मैंने यहीं पे ये जो आ, मेरा पेन ड्राइव है यूएसबी पे ला के रखा है, और ये पेन ड्राइव लगाने से पहले इसको पहले फॉर्मेट कर लेना चाहिए ताकि इसके अंदर कुछ भी डाटा इन्फॉर्मेशन ना रहे। तो ये अभी ब्लू इंडिकेटर जला हुआ है, सेट ऑन कंडीशन में है। तो फ्रेंड्स अभी इसमें क्या करना है, अभी ये M T five eight six two करके ये लिखा आया है और अभी इसमें कमांड देना है। जो कमांड मैं दे रहा हूँ E M M C bin space one. इसके बाद फिर से एंटर दबाना है। ये एंटर दबाने के बाद इसका जो डाटा रीड प्रोसेस है वो चालू हो जाएगा। हाँ, ये तो फिर चालू हो गया है। और अभी इसका जो बोर्ड का डाटा है ये पेन ड्राइव में अभी ट्रांसफ़र हो रहा है। तो इसका जो ये प्रोसेस होता है ये थोड़ा टाइम लेता है।
पच्चीस तीस मिनट का टाइम लेता है ये। ये कंटिन्यू ऐसा जो प्रोसेस चल रहा है ये कंटिन्यू चलता रहेगा। इसके बाद ये ऑटोमेटिकली रुक जाएगा और फिर एम स्टार लिखा आके रुक जाएगा वो। तो तब तक मैं वीडियो को कुछ देर के लिए पॉज करूँगा। तो उसके बाद मैं दिखाऊंगा इसका जो डाटा कितना स्टोर हुआ है। जो सीरियल प्रिंट पे मैंने दिखाया था इसका जो ई एम एम सी था ये 3.63 जी बी का था करीब, और बूट वन बूट टू और थोड़ा कम एम बी का होता है। ये तीनों फाइल इसमें सेव होता है। तो ये कंप्लीट होने के बाद मैं पेन ड्राइव से दिखाऊंगा इसमें कितना डाटा इसमें लोड हुआ है। और मैंने दिखाया था इसका जो 512 का रैम होता है और ये फोर जी बी का रोम इसमें यूज किया गया है। तो ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद मैं दिखाऊंगा कितना कैसे स्टोरेज हुआ है। तो थोड़ा मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। तो फ्रेंड अभी देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गया है। अभी ऐसे डाटा राइट होने के बाद ये ऐसे कमांड आकर रुक गया है। तो अभी ये सेट चालू कंडीशन में ये पेन ड्राइव भी यहीं पे लगा हुआ है। तो इसमें एक्चुअल में टाइम लगा है 25 मिनट टाइम लगा है। तो मैं इसका पावर बंद कर रहा हूँ, पावर बंद कर दिया है। और अभी आ, इसका जो पेन ड्राइव है इसको मैं निकाल रहा हूँ। और इसमें जो अभी ये विंडो खुला हुआ है इसको भी मैं क्लोज कर रहा हूँ। तो अभी इसमें पेन ड्राइव लगा रहा हूँ और इसमें क्या आया है देखना है, कितना एम बी का डाटा आया है इसमें ई एम एम सी का। हाँ ये तो अभी ये मैं माई कंप्यूटर पर जा रहा हूँ और ये एफ ड्राइव में लगा हुआ है, ये एफ है। इसमें देख पा रहा है इसमें टोटल 14.7 जी बी का स्पेस है। तो अभी 11.0 जी बी फ्री है। तो इसका मैं खोल रहा हूँ और इसके अंदर देखिए अभी तीन फाइल दिख रहा है, बूट वन, बूट टू और ई एम एफ सी। ये जो बूट वन होता है इसका जो कितना एम बी का दिखा रहा हूँ मैं, इसका ऊपर राइट क्लिक करके इसका प्रॉपर्टीज देखना है। तो ये देखिए ये 3.99 एम बी, मतलब ये 4 एम बी का साइज है। ये जो बूट वन फोर एम बी का, और ये जो बूट टू है इसको भी प्रॉपर्टी देखना है, ये भी सेम फोर एम बी का है ये। तो इसके बाद जो बड़ा फाइल होता है ये E M M C bin, ये देखिए 3.63 जी बी दिखा रहा है जो दिखाया था सीरियल प्रिंट में। और अभी ये तीनों मिला के कितना हो रहा है, तीनों मिला के भी हो रहा है three point six four G B. तो ये डाटा पूरा इसमें मेरे पेन ड्राइव पे लोड हो गया है। ऐसे प्रोसेस करके हम लोग को आ, इसी ऐप के थ्रू हम लोग ये जो H D M I cable के द्वारा R X T X connection करके हम लोग डाटा को बैकअप में ले सकते हैं। शायद ये आप लोग को प्रोसेस पता चल गया है। तो थैंक यू फ्रेंड्स।